कटिहार जिला के आजमनगर प्रखन अंतरगत केलाबारी पंचायत के वाट संख्या 10 और वाट संख्या 14 में हलकी बारिश होने पर ग्रामिलों को समस्याओं का सामना करना पड़ता है बारिश होने पर असालत गंज और इमाम नगर वाट संख्या 10 और वाट संख्या 14 की सड़कें तालाब में तबदील हो जाती है यहां के लोग छोटे छोटे बच्चों को लेकर भी काफी परिशान है कहीं घर से निकले तो बाहर कोई हाथसा न हो जाए ग्रामिनों का कहना है कि अचानक से आई किसी आपातकाल स्थिती में निकलना बेहर्द मुश्किल है अगर किसी भी तरह के बिमार वैक्ति को ले जाना हो तो कैसे लोग मुखे सड़क तक पहुँचेंगे ये भी एक चिंता का विशह है इस गाउं में 500 घर की आबादी है जो इस समस्या को झेल रही है वोट के समय सांसद होई अविधायक आते हैं और अपना जूटा वादा करके इन गाउंवालों से वोट लेकर चले जाते हैं गरामिनों ने कहा है कि लोग इस बार वोट उन्हें देंगे जो इनकी समस्याओं को पाड़ लगाएगा इस बार वोट किसको दीजेगा? करेंगा हैं, किया दो समय हैं, भीको इने देखता है? लगोट लेने हैं सब को हैगा आए आए पाने पूल लेगा नियुक्ता है पुरा पनी भेलेगें और दो जूनाऊ का समय कुद्धायक कभी यहां पूरे पानी है यहां से वहां तक पूरे पानी है यहां से वहां तक प्रेशानी होता है क्या बहुत प्रेशानी किता पाणी है तर लगा यहां किया समस्या आपके हैं याप समस्या पानी का समस्या बहुत पानी है क्या है मुख्या जी रोट ने बनाते है क्या कुछ नहीं बनाता है कोई काम नहीं करता है विदाया क्या है यांकर आया है कभी देखने के लिए अभी नहीं है